हाँ, जवान मैं जवान तू। दोस्तों जवान मूवी का लेटेस्ट अपडेट। देखो भाई, काफी सारे लोग दोस्तों ये सोच रहे हैं कि जवान को पोस्टपोन हो जाना चाहिए, क्योंकि Pathaan मूवी जिस तरीके से चली, यहाँ पे शाहरुख खान के जो फैंस हैं, इवन जो मूवी लवर्स हैं, उनको प्यासा रखना चाहिए। ऐसा ना हो कि अक्षय कुमार की तरह तीन तीन महीने में मूवी लाएंगे और बेड़ा गर्क हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मैंने आपको उस वक्त भी कहा था, अभी भी कह रहा हूँ कि आ, इस मूवी को पोस्टपोन नहीं किया जा रहा। भाई साहब ये बिल्कुल ही कंफर्म हो चुका है कि ये मूवी सीधे तौर पे दो जून को आएगी, यानी कि तीन साढ़े तीन महीना जो गाइज अभी बचा हुआ है आ, वही है। इसके बाद आपको सीधा मूवी रिलीज होता हुआ दिखाई देगा। हाँ भाई, हम लोग ये मानते हैं कि उसके दो हफ्ते बाद Adipurush एक मैग्नम ओपस मूवी आ रही है, तो कहीं ना कहीं अफेक्ट पड़ेगा। लेकिन दोस्तों जिसका कंटेंट दमदार होगा वो बाजी मार जाएगा। और देखो भाई, काफ़ी सारे लोग दोस्तों अपडेट के नाम पे कमेंट कर रहे हैं कि इस मूवी में एंट्री होने वाली है फहद फासिल की। यानी फहद फासिल कौन? भाई साहब पुष्पा में दोस्तों जो पुलिस ऑफिसर थे, आप लोगों ने देखा होगा, विक्रम में भी उनका काफ़ी अच्छा रोल था, बहुत दमदार कलाकार हैं। ऐसे में विजय सेतुपति भी आ गए, फहद फासिल भी आ गए, विजय थालापति, अल्लू अर्जुन, मजा आने वाला है। लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि फहद फासिल इस मूवी में नहीं होने वाले। बाकी दोस्तों कुछ इनसाइड अपडेट निकल के आए हैं और यहाँ अल्लू अर्जुन के बारे में भी दोस्तों जो न्यूज़ है उसमें मैं आपको कुछ बात बताऊंगा जो लग रहा है कि कंफर्म हो रहे हैं भाई अल्लू अर्जुन इस मूवी में। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है, वीडियो को लाइक कर दो। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा, Pathaan मूवी ने दुनिया भर में हज़ार करोड़ कमाया, हज़ार करोड़ कमाया। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग देखें सिर्फ और सिर्फ हिंदी लैंग्वेज से ही मोस्ट ऑफ अमाउंट आया। तमिल तेलुगु से समथिंग अराउंड सत्रह अठारह करोड़ ही इसने कमाया है, जो एक मिनिमम नंबर है। हालांकि हम लोग देखें बिना प्रमोशन के इस तरीके की कमाई एक ज़बरदस्त नंबर है, क्योंकि ब्रह्मास्त्र जिसको खुद एस एस राजामौली ने दोस्तों प्रमोट किया था, उसमें नागार्जुन भी साहब थे, फिर भी दोस्तों उसने पच्चीस करोड़ ही तमिल तेलुगु से कमाया था। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग सोचो कि अल्लू अर्जुन इस मूवी में आ जाएं तो फिर तो भाई साहब जान ही आ जाएगी। कुछ लोग फहद फासिल को इसीलिए इस मूवी में ला रहे हैं, ज़बरदस्ती ला रहे हैं, ताकि मलयालम इंडस्ट्री को भी लपेट ले। विजय थालापति तो पहले से है, यानी कि तमिल से भी पैसे आ गए। तो गाइज देखो फहद फासिल नहीं होने वाले। अगर हम लोग अल्लू अर्जुन की बात करें तो गाइज अगर आप लोग विकीपीडिया में जाते हो तो सभी कास्ट के बारे में बताया गया है, जैसे कि शाहरुख खान, और शाहरुख खान का भी दोस्तों डबल रोल होने वाला है। आपको पता है कि थाला माफ़ करना एटली कुमार अपनी मूवी में मेन लीड के डबल रोल रखते हैं, अभी ये उनका ही कुछ अपना स्टाइल ऑफ मेकिंग है। बाकी नयनतारा फीमेल सुपरस्टार, विजय सेतुपति भाई साहब यहाँ पे एंटागोनिस्ट यानी कि मैन विलन, प्रियामणि दोस्तों चेन्नई एक्सप्रेस में गाना था उनका और इस मूवी में वो देखने को मिलेंगे आपको। Sanya Malhotra Dangal fame, Sunil Grover comedy actor, Yogi Babu दोस्तों कॉमेडी एक्टर हैं साउथ के, रिधि डोगरा दोस्तों टेलीविजन फेम भी आपको इस मूवी में देखने को मिलेगी, मंसूर अली खान, आस्था अग्रवाल, विजय कैमियो अपीयरेंस यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, Allu Arjun cameo appearance, Deepika Padukone cameo appearance. लेकिन दोस्तों अगर आप लोग साइड में देखो अल्लू अर्जुन के, अभी ये ऑफिशियल नहीं हुआ है जी हाँ गाइस, हालांकि यहाँ पे जो खबरें आई उसके हिसाब से मेरे ख्याल से यहाँ पे एडमिन ने चेंज कर दिया होगा, लेकिन अल्लू अर्जुन का दोस्तों कह सकते हैं कि चांस है। अल्लू अर्जुन वाला अपडेट एक सूटेबल अपडेट लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे बड़े बड़े जो यहाँ जो गाइस मीडिया हाउसेस है उन्होंने ये खबर चलाई है। अल्लू अर्जुन का दोस्तों इस मूवी में आना मेरे हिसाब से एक तरीके से जान आ जाएगा, क्योंकि तेलुगु इंडस्ट्री दोस्तों जो है बहुत बड़ा मार्केट है। तेलुगु इंडस्ट्री से अगर 50 करोड़ भी आ जाता है तो मैं एक अच्छा अमाउंट मानूंगा। और कहीं ना कहीं तेलुगु इंडस्ट्री की आप लोग सोच रहे हो कि तेलुगु वाले वर्जन से सिर्फ इंडिया के अंदर हैदराबाद तेलंगाना में ही कमाई होती है, बाहर भी दोस्तों जो डब वर्जन है तेलुगु का वो बहुत शौक से देखा जाता है। हालांकि Pathaan का उतना देखा नहीं गया, लेकिन अल्लू अर्जुन होंगे तो वहाँ जो फैंस होंगे वो एक्साइटेड हो जाएंगे। और Thalapathy Vijay के फैंस का तो भाई साहब कहना ही क्या, वो हंड्रेड एंड वन परसेंट कन्फर्म है। और दीपिका पादुकोण का दोस्तों एक कैमियो अपीयरेंस है यहाँ पे, शाहरुख खान दीपिका जो लक फैक्टर है वो भी काम करेगा। देखो भाई इस मूवी को पोस्टपोन करने वालों का ये कहना है कि वैसा वाला हाल ना हो जाए अक्षय कुमार की तरह तीन तीन महीने में। देखो भाई इस मूवी का जो बज है ना दोस्तों वो नेक्स्ट लेवल में है, Pathaan से भी ज़्यादा बज है। आ, Pathaan में आ, जिस तरीके से दोस्तों कमाई की Pathaan मूवी ने, तो ये एक कह सकते हैं कि स्टारडम वापस मिल चुका है। हालांकि देखो स्टारडम तो कभी गया नहीं था, last of the star Shahrukh Khan तो है ही, हमें पता है, लेकिन जो गाइस बॉक्स ऑफिस फैक्टर है वो भी काम करता है। लोगों को नज़र में ये होता है कि यार इनकी मूवी पिछले वाली ऐसी थी, तो Pathaan के बाद दोस्तों बज बहुत ज़्यादा है, बहुत से भी बहुत ज़्यादा। और इस वक्त देखो भाई मूवी का बज बन बनते नहीं बनता, आप लोग देखो सेल्फी का बज नहीं बन रहा, आ, तो अगर आपको बना बनाया बज मिल रहा है तो आप अपनी मूवी को आगे क्यों करोगे भाई साहब पोस्टपोन। तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो Jawan Movie है वो 2 जून को ही रिलीज होगी। शूटिंग के बारे में बताया जा रहा है कि 130 दिन की शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है, 30 दिनों का और रहता है, उसके बाद दो दो महीना या ढाई महीना बचेगा, जिसमें फास्ट फ्लैश तरीके से दोस्तों ये लोग पोस्ट प्रोडक्शन का काम करेंगे, एडिटिंग वीएफएक्स वगैरह। देखो भाई ये बात तो हम लोग मानेंगे कि ये फुल वीएफएक्स वाली मूवी होगी, इसमें वीएफएक्स का बहुत काम होगा। रेड चिलीज एंटरटेनमेंट ज़बरदस्त तरीके का दोस्तों वीएफएक्स देती है। आपको Pathaan में थोड़ा डिसअपॉइंट वीएफएक्स किया होगा, लेकिन दोस्तों इसमें नहीं कर सकता। रेड चिलीज का मतलब बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट सिक्योर। अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पे पोस्ट जो एडिटिंग वगैरह जो सीन है वो दो महीने में कंप्लीट होंगे या नहीं। देखो भाई बहुत सारे लोगों को लगा रखा है काम पे, यानी कि बहुत तेज़ी से दोस्तों इसका पोस्ट प्रोडक्शन का काम होगा, एडिटिंग, वीएफएक्स, सीजीआई वगैरह। तो ये बिल्कुल ही कंफर्म है कि मूवी दो जून को ही रिलीज़ होगी। आदि पुरुष आए या फिर और कोई मूवी दोस्तों उस महीने में रिलीज़ हो, जवान को जो कह सकते हैं कि हाइप मिला हुआ है उसके अनाउंसमेंट वीडियो में भाई देखते ही देखते मिलियन में लाइक आ गए थे। इससे ये सबूत मिलता है कि भाई इसका कितना क्रेज़ है। ऊपर से अगर अल्लू अर्जुन, विजय थालापति, विजय सेतुपति इस मूवी में है, फिर तो समझ लो कि फोड़ के कमाई देगी। एक हज़ार करोड़ अगर Pathaan ने कमाया, पंद्रह सौ करोड़ कहीं नहीं गए। इस अपडेट के बारे में दोस्तों आपका क्या कहना है? और यहाँ पे दोस्तों एक ज़बरदस्त तरीके का चेस सीन होने वाला है। जी हाँ गाइस, कुछ हमें वीडियो देखने को मिले थे, दो दो महीने तीन तीन महीने पुराने थे, जिसमें ट्रक में फाइटिंग हो रही थी। वो तो गाइस मेरे ख्याल से शूट हो चुका है, लेकिन अभी एक ज़बरदस्त शूट होगा, शायद कैमियो वाला अपीयरेंस दोस्तों दिखाया जाएगा। मे भी दोस्तों वो क्लाइमैक्स का सीन होगा। क्या कहना है आपका इस अपडेट के बारे में बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।